Hello everyone, welcome to my channel taste the best. आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूँ बहुत ही tasty delicious mix fruit trifle pudding. आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, ये आपको बहुत पसंद आएगी। इसे आप फ्रिज में रख के तीन से चार दिन तक खा सकते हैं। तो चलिए mixed fruit trifle बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जेली तैयार करेंगे। मैंने एक हैवी बॉटम पैन में गर्म पानी ऐड कर दिया है। इसमें हम जेली का पैकेट ऐड कर देंगे। इसके पाउडर को हम अच्छी तरीके से गर्म पानी में मिक्स कर लेंगे ताकि कोई ग्रैन्यूल्स ना रहे। जब ये इसके ग्रैन्यूल्स अच्छी तरीके से गर्म पानी में डिज़ोल्व हो जाएंगे, हम इसमें से थोड़ा से मिक्सचर को निकाल लेंगे जो कि हम pudding के डेकोरेशन में यूज़ करेंगे। ये मैंने लिया है रास्पबेरी क्रिस्टल जेली पाउडर। अब हम इसे जो थोड़ा सा हमने जो लिक्विड निकाला था इसे फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए। बिल्कुल उसी तरह से मैंने पाइनएप्पल जेली भी सेट कर ली है। ये देखिए मैंने थोड़ा सा निकाल लिया है। अब इसे हम फ्रिज में सेट कर लेंगे। मैंने पाइनएप्पल और रास्पबेरी जेली पाउडर लिया है। आप कोई भी जेली यूज़ कर सकते हैं आप अपने चॉइस के हिसाब से, ताकि इसका कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा बनेगा pudding के ऊपर। तो चलिए कस्टर्ड अब हम तैयार करते हैं। कस्टर्ड तैयार करने के लिए मैंने लिया है एक लीटर दूध। ये होल फैट मिल्क है। फ्लेम मैंने लो टू मीडियम रखी है। जब ये दूध अच्छे तरीके से बॉईल हो जाए, अब हम इसमें शक्कर ऐड कर देंगे। शक्कर ऐड करके हम दूध को पकने के लिए कम आंच पर छोड़ देंगे पाँच से आठ मिनट के लिए। ये देखिए हमारा दूध पक रहा है। जब तक ये दूध पकता है हम कस्टर्ड प्रिपेयर कर लेते हैं। मैंने एक बोल में वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर ऐड कर दिया है। इसमें मैंने रूम टेम्परेचर का पानी ऐड किया है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है ताकि इसमें कोई गुठली ना रहे। ये देखिए ये अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। मैंने कस्टर्ड पाउडर और पानी की एक स्लरी सी तैयार कर ली है। अब इसे हम गर्म दूध में ऐड कर देंगे। थोड़ा थोड़ा करके बैचेस में ऐड करेंगे। आप इसे एकदम से ना ऐड करें वरना दूध में गुठलियाँ पड़ जाएंगी। थोड़ा थोड़ा करके हम ऐड कर रहे हैं इसमें। दूध को लो टू मीडियम हीट पर पकाइए आप। आठ से दस मिनट तक हम कंटिन्यू स्टर करते रहेंगे। इसे छोड़कर मत हटिए वरना नीचे से लग जाएगा। ये देखिए हम कंटिन्यू स्टर कर रहे हैं। ये कस्टर्ड तैयार हो चुका है। हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और कस्टर्ड को ठंडा होने के लिए रूम टेम्परेचर पर रख देंगे। जब तक ये कस्टर्ड तैयार होता है, अभी हम मिक्स फ्रूट टिन में से फ्रूट्स को निकाल लेते हैं। ये देखिए ये मिक्स फ्रूट टिन में से मैंने फ्रूट्स को निकाल लिया है और थोड़ा सा पानी अलग कर लिया है। इस पानी को हम सेव कर लेंगे। इस पानी में हम केक को सोक करेंगे जब तक हम व्हिपिंग क्रीम तैयार कर लेते हैं। आप whipping cream as per packet instructions तैयार कर लें। मैंने वनीला फ्लेवर प्लेन क्रीम इस्तेमाल की है। इसे हम आठ से दस मिनट तक व्हिप कर लेंगे ताकि ये स्लाइटली थिक हो जाए। हम इसे बहुत ही स्विफ्ट पीक्स तक नहीं लाएंगे, उससे पहले ही हम इसे स्टॉप कर लेंगे। देखिए इस तरह की इसकी कुछ कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, ना बहुत ही स्विफ्ट होनी चाहिए ना बहुत ही रनिंग होनी चाहिए। तो चलिए pudding को लेयरिंग करना स्टार्ट करते हैं। मैंने एक बोल में, आप कोई भी एक बोल ले सकते हैं, मैंने ये बोल लिया है। इसमें हम प्लेन स्पंज केक यूज़ करेंगे। मैंने vanilla flavoured sponge cake use किया है।
इसे हम इसमें डाल देते हैं, इसका बेस बना लेते हैं केक से। अब इस केक को हमने जो फ्रूट टिन में से जो जूस निकाला था उसमें सोक कर लेंगे। इस पानी को यानी कि इस मिक्स फ्रूट टिन के जूस को हम केक पर ड्रिजल कर लेंगे। आप कोई भी फ्लेवर का केक ले सकते हैं। मैंने plain vanilla flavour sponge cake लिया है। इससे क्या होगा, आपके केक में बहुत ही अच्छा मिक्स फ्रूट का फ्लेवर आ जाएगा और जब आप pudding सर्व करेंगे आपका केक ड्राई ड्राई नहीं रहेगा। अब हमने जो जेली प्रिपेयर की थी पाइनएप्पल जेली, उसे हम पोर कर लेंगे इस केक के लेयर पर। और ध्यान रहे कि आपकी जेली गुनगुनी रहे, अगर ये ठंडी रहेगी तो ये अच्छी तरीके से पोर नहीं होगी, ये क्रिस्टल फॉर्म में आ जाएगी। तब हम इसे पोर कर लेते हैं। ये ल्यूकवार्म होनी चाहिए, इसे हॉट मत पोर करिए आप, इसे ल्यूकवार्म ही पोर कीजिए। अभी हम रास्पबेरी जेली को भी पोर कर लेंगे। ध्यान रहे ये भी ल्यूकवार्म ही रहे, ताकि जब ये केक सेट होगा ये बहुत ही अच्छा लेयर फॉर्म करेगी इसके ऊपर और सारे केक के पीसेस को बाइंड कर लेगी और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इससे। अब हम मिक्स फ्रूट्स जो लिए थे टिन के, उसकी लेयरिंग कर लेते हैं। इसे आप रूम टेम्परेचर पर ऐड कर दें। इससे क्या होगा, आपके फ्रूट्स भी बहुत ही अच्छी तरीके से जेली के साथ सेट हो जाएंगे केक में। अब हम इस pudding को रूम टेम्परेचर पर तीन से चार घंटे के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। जब ये pudding ठंडी हो जाए हम इसे फ्रिज में रख देते हैं तीन से चार घंटे के लिए। जब सारा मिक्सचर अच्छी तरीके से सेट हो जाए इसकी लेयरिंग स्टार्ट करते हैं। इस पर हमने जो custard तैयार किया था उसकी लेयर डालेंगे। मैंने plain vanilla flavoured custard use किया है, आप कोई भी फ्लेवर का custard use कर सकते हैं। Custard कुछ इस कंसिस्टेंसी का होना चाहिए, ये बहुत ही रनी नहीं होना चाहिए और बहुत ही थिक नहीं होना चाहिए ताकि ये ईजिली स्प्रेड हो जाए। ये देखिए हमने सारी लेयर custard की डाल दी है इसके ऊपर। Pudding बनाने के लिए जो मैंने इंग्रेडिएंट्स की क्वांटिटी यूज़ की है आपको इस वीडियो के लास्ट में मिल जाएगी। ये देखिए ये अच्छी तरीके से हमने इसे कवर कर लिया है। अब हमने जो व्हिपिंग क्रीम तैयार की थी plain vanilla flavoured whipping cream, अब हम इस custard के लेयर पर उसे ऐड कर लेते हैं। मैंने ये कम क्वांटिटी की ऐड की है, हंड्रेड ग्राम्स का पैकेट था, मैंने इसे विप कर लिया है। आप कोई भी फ्लेवर की वनीला क्रीम यूज़ कर सकते हैं और क्वांटिटी आप बढ़ा भी सकते हैं। और ये जो जेलीज़ को हमने थोड़ा थोड़ा निकाल लिया था, अलग से फ्रिज में सेट कर लिया था, जो कि pudding के डेकोरेशन में काम आएगी, इसे हम यूज़ कर लेंगे। अब इस pudding को हम ये जेली से डेकोरेट करेंगे। ये देखिए ये रास्पबेरी फ्लेवर की जेली है और अब हम इसमें पाइनएप्पल फ्लेवर की जेली से डेकोरेट कर लेंगे। ये देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है हमारी pudding, बहुत ही टेम्पटिंग लग रही है। आप किस किस को trifle pudding पसंद है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।
सबसे बेस्ट पार्ट मुझे ये लगता है कि pudding को असेंबल करना, ये मेरा सबसे फेवरेट पार्ट है। ये देखिए, हमारी pudding अब तैयार हो चुकी है। इस pudding को हम फ्रिज में रखकर चार से पाँच घंटे के लिए ठंडा कर कर सर्व कर लेंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनेगी, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी ये Recipe पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए। Thank you for watching.